हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार एंड welcome to समाधान। साथियों, उम्मीद है कि आप सब अच्छे होंगे और स्टडी भी आपकी अच्छे से चल रही होगी। बिहार बिजली विभाग भर्ती, जिसमें कुल 2600 प्लस पद है और इसकी योग्यता रखी गई थी आईटीआई पास या सिंपल ग्रेजुएट हैं आप, यानी किसी भी विषय से स्नातक किए हैं तो आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल थे। तो एक अभी नया नोटिस जारी किया गया है इस भर्ती को लेकर के और एक बड़ा बदलाव किया गया है इसमें। और क्या आप सब ये सोच रहे होंगे कि भर्ती स्थगित होगी, तो सारा चीज़ यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। और यहाँ पे सिंपली मैंने बता ही दिया कि ग्रेजुएट जो पास है वो लोग भी इसमें एलिजिबल होंगे। तो आइए यहाँ पे हम लोग चलते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पे और सारी अपडेट्स को एक एक करके समझते हैं। तो जैसा कि देख सकते हैं कि हम लोग आ चुके हैं Bihar state power holding company limited के ऑफिशियल वेबसाइट पे यहाँ पे। और यहाँ पे देखेंगे तो रिक्रूटमेंट न्यूज़ में एक नोटिस जारी किया गया है जो एक अप्रैल यहाँ पे चार यानी कल रात को ही जारी कर दिया गया था। ये important notice regarding online application against, यहाँ पे देखिए पाँच छः तरीके का इसमें सीट है, जिसमें कि आपका अगर आप आईटीआई पास है तो आपके लिए इसमें सीट है। इसके अलावा आप सिंपल ग्रेजुएट पास हैं, यानी इसमें सब ना विषय की कोई पाबंदी है ना ही परसेंटेज की, सिंपल आप ग्रेजुएट पास किए हैं किसी भी विषय से तो आपके लिए भी यहाँ पे वैकेंसी है, आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। अब जो नोटिस जारी की गई है उसके बारे में हम लोग यहाँ पे जानेंगे। तो सबसे पहले इस नोटिस को डाउनलोड कर लेते हैं, फिर आगे हम लोग बात करते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पे देखिए जो टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड का था, जिसमें नोटिफिकेशन नंबर जीरो पाँच स्लैश दो हज़ार चौबीस है। और इसके आगे हम लोग ग्रेजुएट वाला भी देखेंगे। तो देखिए इसमें क्या था कि आपका दो हज़ार सीटों के लिए अगर आप ट्वेल्थ पास हैं तो इसके लिए आप एलिजिबल थे टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड के लिए। और इसमें आपका केवल आईटीआई चाहिए। क्वालिफिकेशन यहाँ पे देख सकते हैं कि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में है मस्ट have passed matriculation और इट्स इक्विवेलेंट एंड साथ में टेक्निकल क्वालिफिकेशन इसके लिए must have two years ITI certificate in electrician trade from any institute, यानी आप एनसीवीटी या एससीवीटी किसी से भी आप किए हैं तो इसके लिए आप एलिजिबल थे। और इसमें एज लिमिट जो रखा गया था तो यहाँ पे देखेंगे सबसे पहले तो आपका पे बॉन्ड यहाँ पे दिया गया है बानवे सौ से पंद्रह हज़ार पाँच सौ और यहाँ पे <clears throat> दिया है कंसोलिडेट मंथली रुपीज़ यहाँ पे दिया गया है। और लेवल फोर का ये रेगुलर है, ये ऐसा नहीं है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस है, रेगुलर जॉब है। और एज लिमिट इसमें बात की गई थी अठारह से सैंतीस जनरल के लिए, और एस सी एस टी के लिए मैक्सिमम एज लिमिट बयालीस रखा गया था, ई बी सी के लिए चालीस, बी सी के लिए चालीस और फीमेल किसी भी कैटेगरी की चालीस रखा गया था यहाँ पे। और सबसे अच्छी बात इसमें यह है कि आपका एग्जाम, इसमें जो सिलेक्शन होगा एग्जाम बेस्ड पे होगा और सी बी टी एग्जाम इसका कंडक्ट कराया जाएगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। अब जो अगला पोस्ट था वो ग्रेजुएशन के लिए था, तो उसका यहाँ पे देखेंगे। अब यहाँ पे देखेंगे तो जो अगला इसमें था वो करस्पॉन्डेंस क्लर्क और स्टोर असिस्टेंट, तो ये क्लर्क भर्ती है और ये भी परमानेंट बेसिस पे है, जिसमें आपका करस्पॉन्डेंस क्लर्क का 150 सीट है और स्टोर असिस्टेंट का 80 वैकेंसीज है। और इसकी क्वालिफिकेशन की बात करें हम लोग तो इसमें सिंपल आपका ग्रेजुएट मांगा गया है, यानी यहाँ पे देख सकते हैं क्वालिफिकेशन में एंड एलिजिबिलिटी में है करस्पॉन्डेंस क्लर्क और स्टोर असिस्टेंट, जिसमें क्वालिफिकेशन है graduate in any discipline from any recognised university, यानी इसमें दोनों पोस्ट के लिए आप ग्रेजुएट सिंपल पास है तो बिल्कुल आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें देखेंगे तो ये लेवल पाँच का जॉब है, यहाँ पे देख सकते हैं। इसके अलावा इसमें देखिए एज लिमिट क्या चाहिए, तो चूँकि ये ग्रेजुएट पोस्ट है तो इसमें इकतीस मार्च 2024 के अनुसार आपका मिनिमम इक्कीस साल मांगा गया था और जनरल के लिए सैंतीस साल मैक्सिमम। एस सी एस टी के लिए यहाँ पे बयालीस बयालीस मैक्सिमम रखा गया है, बी सी बी सी के लिए चालीस साल और अन्य कैटेगरी या सभी महिलाओं के लिए चालीस साल यहाँ पे अपर एज लिमिट रखा गया है बी एस सी एस टी को छोड़ करके। तो यहाँ पे देखेंगे और यहाँ भी जो एग्जाम की बात करें तो यहाँ पे भी आपका सिलेक्शन सी बी टी टेस्ट करके आधार पे होगा, यानी आपका ओ एम आर सीट पे नहीं होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के आधार पर यहाँ पे रिजल्ट बनाया जाएगा और ये परमानेंट जॉब होगा। और जनरली ये भर्ती काफ़ी दिनों के बाद आई है और होता क्या है कि पहले इन सब भर्तियों में आपका मार्क्स के आधार पर सिलेक्शन होता था, लेकिन यहाँ पे आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट लिया जाएगा। एक और जो भर्ती है इसमें तो ये है यहाँ पे आपका जूनियर अकाउंट क्लर्क का, और जूनियर अकाउंट क्लर्क का यहाँ पे देखेंगे तो तीन सौ वैकेंसी है यहाँ पे। और इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या चाहिए तो इसमें भी ग्रेजुएट चाहिए, लेकिन इसमें है कि स्पेशल क्वालिफिकेशन आपसे ये बोला गया है कि आपका कॉमर्स होना चाहिए ग्रेजुएट में, यानी यहाँ पे तीनों प्रकार की भर्ती है। आईटीआई है तो आप भर सकते हैं, ग्रेजुएट है किसी भी स्ट्रीम से तो उनके लिए भी भर्ती है करस्पॉन्डेंस क्लर्क और स्टोर असिस्टेंट का। इसके अलावा जो कॉमर्स से किए हैं उनके लिए यहाँ पे तीन सौ पोस्ट अलग से दी गई है जो कि आपका जूनियर क्लर्क का है, और इसमें भी सीबीटी टेस्ट होगा, उसके आधार पर ही यहाँ पर सिलेक्शन होगा। अगेन यहाँ पे एज लिमिट चूँकि ग्रेजुएट पोस्ट है तो आपका यहाँ पे इक्कीस से सैंतीस और चालीस और बयालीस अलग अलग कैटेगरी के अनुसार यहाँ पे एज लिमिट रखा गया है। अब जो महत्वपूर्ण नोटिस है आज का, जो काफ़ी ज़्यादा परेशान है कि क्या ये भर्ती स्थगित होगी, तो यहाँ पे सारा चीज़ आपका क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पे देखेंगे जो आज का नोटिस जारी किया गया है ये है कि नियोजन सूचना संख्या जीरो एक स्लैश दो हज़ार चौबीस जीरो दो दो हज़ार चौबीस, यानी जो अलग अलग कैटेगरी की यहाँ पे जो वैकेंसीज है उसके तहत ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया है, जिसमें देखेंगे तो ये जीरो थ्री फोर वाला है आपका करस्पॉन्डेंस क्लर्क का है। उसके बाद से यहाँ पे लेवल ये देखेंगे तो आईटीआई वाला है, और ये आपका यहाँ पे एक जो इसमें है वो तीन सौ जो सीटें हैं वो कमर्शियल क्लर्क के लिए है। तो यहाँ पे ऑनलाइन जो आवेदन की प्रक्रिया चूँकि एक अप्रैल से ही शुरू होनी थी और आवेदन की प्रक्रिया तकनीकी कारणों से बाधित है, जल्द ही आवेदन हेतु लिंक उपलब्ध करा दिया जाएगा। विस्तृत सूचना बाद में दी जाएगी, असुविधा के लिए खेद है। इंग्लिश में भी यहाँ पे नोटिस पढ़ना चाहें तो दे दिया गया है। इंपॉर्टेंट नोटिस है, the process of online application against notification number is interrupted due to technical reasons, link will be live shortly, detailed information will be flow, regret for inconvenience. तो यहाँ पे आप लोग जो सोच रहे थे कि भर्ती स्थगित हो गई है, तो ऐसा नहीं है कि भर्ती स्थगित हो गई है, बिल्कुल भर्ती ये अभी है और चूँकि टेक्निकल प्रॉब्लम के कारण इस भर्ती को स्थगित किया गया है, तो जल्द ही आयोग की तरफ से नोटिस जारी किया जाएगा और जैसे ही नोटिस जारी किया जाएगा फिर से हम आपको अपडेट कर देंगे। तो जो भी ग्रेजुएट पास है, आईटीआई किए हैं या कॉमर्स से ग्रेजुएट किए हैं, तो उन सबके लिए भर्ती होने वाली है। तैयारी आप लोग अच्छे से करें, सीबीटी टेस्ट इसमें होगा, तो जरूर इस फॉर्म को भरिएगा। बाकी अपडेट्स के लिए चैनल से जुड़े रहें। फिर मिलते हैं नए अपडेट में। धन्यवाद।